आप सभी का स्वागत है UP Academy for Civil Services में। आज की इस वीडियो में आपको बहुत क्रिस्टल क्लियर रूप से बताने जा रहा हूं कि कैसे तीन दिन में आप इन्वायरमेंट को पूरी तरीके से कवर कर सकते हैं अगर आप अपने हिसाब से पढ़ते हैं तो। अगर मैं पढ़ाता हूं तो डेली मैं आपको दो वीडियो दूंगा और सिर्फ सात दिन में मैं इसको कंप्लीट करूंगा। इस आने वाले एक वीक में पूरा इन्वायरमेंट मैं आपको ख़त्म करके दूंगा, ये मेरा आपसे वादा है और मैं शुरू भी कर रहा हूँ। उस दरमियान मैं और कुछ नहीं करूँगा, आपको मैं बता दूँ, और ये बड़ा ज़रूरी है इसीलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि इन्वायरमेंट से बारह क्वेश्चन आता है। पहले आप मेरा कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, मेरी स्ट्रैटेजी समझ लीजिए, फिर हम लोग आगे पढ़ते हैं, ठीक है। आप अगर इसको खुद से कंप्लीट कर पाइए तो तीन दिन का मौका है, अगर मैं पढ़ाऊँगा तो एक हफ्ते में। देखिए सबसे पहले मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इकोसिस्टम, या आपको पढ़ना है इकोसिस्टम। यहाँ से एक प्रश्न ज़रूर आता है, फिक्स है। सबसे पहला इन्वायरमेंट में इकोसिस्टम का मतलब क्या होता है? इकोसिस्टम का मतलब इकोसिस्टम, हिंदी इंग्लिश दोनों में आप ऐसे ही समझिए। दूसरा होता है बायोडाइवर्सिटी, ठीक है। बायोडाइवर्सिटी से या जैव विविधता से कंफर्म एक से दो प्रश्न आते हैं। कितने? एक से दो प्रश्न आते हैं UPPCS में। ये वन दरोगा की जो लोग तैयारी कर रहे हैं वो भी याद रखें। अब मैं अलग से वन दरोगा के लिए नहीं पढ़ा रहा हूँ क्योंकि मुझे पीसीएस के लिए भी कवर करना है और एक हफ्ते में मुझे कवर करना है, तो दोनों के लिए पूरा का पूरा सब आ जाएगा, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी पार्ट है। देखिए जियोग्राफी में मैंने आपको एक जियोग्राफी जो मेन होती है फिजिकल जियोग्राफी वो कंप्लीट कर दी है, एक वीडियो बचा है वो वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा बस। वर्ल्ड जियोग्राफी और इंडियन जियोग्राफी के लिए आपको कुछ नहीं करना, घटना चक्र लगाना है। अभी आपको इन्वायरमेंट के लिए पहले मैं पढ़ाऊंगा इकोसिस्टम दो वीडियो, बायोडाइवर्सिटी दो वीडियो, पॉल्यूशन के एक से दो वीडियो रहेंगे। यहाँ से एक प्रश्न आता है, पहले मैं प्रश्न का बता दूं फिर आगे बताता हूँ। इकोसिस्टम से एक प्रश्न आता है, बायोडाइवर्सिटी से एक से दो प्रश्न आता है, पॉल्यूशन से एक प्रश्न मिनिमम, मैक्सिमम दो प्रश्न। प्रोजेक्ट जैसे हाथी project, tiger project, project tiger, project elephant, project घड़ियाल, ये सारे प्रोजेक्ट कछुआ, ये सारा, ठीक है। उसके बाद फिर आता है इन्वायरमेंट एक्ट से एक एक्ट जरूर आता है, एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन से एक ऑर्गेनाइजेशन या दो ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पूछता है, ठीक। उसके बाद क्लाइमेट चेंज पे पक्का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल या क्लाइमेट चेंज का एक पार्ट जरूर पूछा जाता है, कंफर्म है। और उसके बाद तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं करंट अफेयर्स के। तो पहले बता दूं करंट अफेयर्स ऑलरेडी मैं आपको दे चुका हूं, मैक्सिमम पार्ट कवर है। ट्रेनिंग के लिए या टेस्ट करने के लिए आप TOPPERSCODE पे लगाइए, पढ़ने के लिए पीडीएफ मैं आपको दे रहा हूँ। यहाँ जो आप लाइन से देख रहे हैं ये क्या है, एक टॉपिक, दो टॉपिक, तीन टॉपिक, चार, पाँच, छः, सात, सिर्फ सात टॉपिक हैं। कितने टॉपिक हैं? इन्वायरमेंट के सात टॉपिक हैं। आप इनको तेजी से पढ़ना शुरू करें। मैंने आपको बुक भी बहुत साफ साफ बताई थी, दृष्टि की जो मंथली मैगजीन आती है उसका इन्वायरमेंट वाला पार्ट आपको पढ़ना था। तीन दिन में आप इसको पूरा खत्म कर लेंगे। मैं भी एक्सप्लेन करूंगा तो उसी को एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। मैं आपको बताऊं, वो जो वन दरोगा की सीरीज़ मैंने शुरू की थी उस पर किसी ने स्ट्राइक मार दी थी क्योंकि वो बुक मैंने कहीं से कॉपी कर रखी थी, वो बुक को मैं एक्सप्लेन कर रहा था। अब पता नहीं आप में से किसी ने कॉपी स्ट्राइक मार दी थी, इस वजह से मुझे भी वीडियो भी हटाना पड़ गया, ठीक है। इसीलिए दो दिन वीडियो नहीं आ पाई, बट अब मैं कल से शुरू कर रहा हूँ। इसमें मैं अपनी नोट से पढ़ाऊंगा, शंकर आई से पढ़ाऊंगा और दृष्टि की जो वो पतली वाली दृष्टि, दृष्टि का और कुछ अच्छा नहीं है, लेकिन ये एक पार्ट मुझे अच्छा लगा, ठीक है।
याद रखिएगा। अब ऐसा नहीं मैं किसी की बुराई कर रहा हूँ, उनका भी अपना एक वो है, बट मैं अगर कहूँ तो पीसीएस के लिए मुझे जो रिलेवेंट लगा वो ये इसका, वो भी मोटा वाला नहीं, सिर्फ मंथली जो मैगजीन के पीछे रहता है दृष्टि में किसका, इन्वायरमेंट का पार्ट, वो मुझे बड़ा अच्छा लगा, तो बस उसी के लिए मैं उसको बना रहा हूँ, ठीक है। तो मेरी नोट्स दृष्टि का वो जो मंथली मैगजीन है वो और इन्वायरमेंटल के लिए शंकर आईएएस, इन तीन से मिला के मैं ये सात टॉपिक पढ़ाऊंगा। याद रखिए इन सात के अलावा कुछ नहीं पढ़ना, इन्हीं सातों टॉपिक से आपको मिलेंगे बारह क्वेश्चन UPPCS में। कितने क्वेश्चन? बारह। और सिर्फ यही इन्हीं सात टॉपिक से आपको सौ क्वेश्चन मिल जाएंगे किसमें, UPSSSC के वन दरोगा में, क्योंकि यही बेसिक कॉन्सेप्ट है और वो सारे कॉन्सेप्ट मैं इसमें कवर कर डालूंगा, ठीक है। इसके अलावा वन दरोगा में करंट अफेयर्स आएगा, खूब पच्चीस तीस क्वेश्चन वो आपको तैयार कर लेने होंगे, ठीक है। तो ये रहा मेरा स्ट्रैटेजी। कल से पहली वीडियो आप आएगी और फिर से मैं बता दूं, मैंने फिजिकल जियोग्राफी कंप्लीट की है, एक वीडियो बचा है, वर्ल्ड और इंडियन अभी नहीं पढ़ा रहा हूँ। पहले अगले एक हफ्ते का मेरा सिर्फ एक टारगेट है, आपको एनवायरनमेंट पूरा कंप्लीट करके देना। मैं पढ़ाऊंगा एक हफ्ते में, आपको पढ़ना हो तो यही टॉपिक उठाइए और तीन दिन में पढ़ डालिए, ठीक है। मैं जो पढ़ाऊंगा वो आपको पता ही चलेगा, बस आपका इन्वॉल्वमेंट मुझे चाहिए। कैसा लगा वीडियो ये ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.